Okay, let's start without wasting our time. कल मार्केट में हम लोगों ने क्या देखा था, बहुत ही अच्छा, बिल्कुल जो स्ट्रेटेजी हम लोगों ने बनाई थी काम उसी तरीके से हुआ। अगर आपको याद होगा तो मैंने क्या बताया था कि अगर ये फ्लैग एंड पोल का पैटर्न फॉल्स ब्रेकडाउन देता है उसके बाद ही ऊपर जाता है तो वन इस टू टू और वन इस टू थ्री को हम लोग प्लान करेंगे, छोटा टारगेट के लिए नहीं प्लान करेंगे क्योंकि यहाँ पे सारे बायर्स को फंसाएगा। एक चीज़ अगर आपको याद है तो आप कमेंट्स में मेंशन कर देना, हम देखते हैं आप कितने कंसंट्रेशन के साथ समझ के, अ, इसको से-, सेशन को देखते हो, ठीक है। पहली चीज़ हम लोगों ने क्या देखी थी, यहाँ पे एक आपका, अ, पोल बना हुआ है, उसके बाद मैं इसको सेल करने में थोड़ा सा हाथ झिझकता है because यहाँ पे एक बायर्स बैठे होते हैं, ठीक है। मार्केट नीचे आया, उसके बाद इसने फॉल्स ब्रेकडाउन दिया 200 के नीचे और अगले उसमें उसके बाद ऊपर आ गया। बहुत सारे लोगों की मेरे पास मैसेज भी आए थे कि हाँ उनको ट्रेड ये पकड़ा उन्होंने, ठीक है। एनीवेज आगे डिस्कस करते हैं। कल है बजट और बजट पे क्या रहने वाला है क्या नहीं रहने वाला है वो सब भी चीज़ें अलग से वीडियो बनी हुई है, आई बटन में लगा देगा लिंक, लेकिन स्ट्रेटेजी क्या रखनी चाहिए वो चीज़ है, ठीक है। देखो सबसे पहली चीज़ क्या है, कल है फेड की मीटिंग भी, अम, उसके आउटकम्स भी है नंबर वन आपका, और नंबर सेकंड बजट भी है। लेकिन फेड वाला कल रात को है, इसका मतलब मार्केट बहुत ही जल्दी मेक और ब्रेक लेवल पे खड़ा है, मतलब या तो यहाँ से नीचे गिरेगा या मार्केट यहाँ से ऊपर फिर हाई पे पहुँचना शुरू कर देगा, फिर ये सारा पार कर देगा। क्यों? अगर मान लो आपका बजट में भी कोई ख़राब चीज़ नहीं आई नंबर वन, नंबर सेकंड आपका फेड में भी कोई ऐसा दिक्कत वाली बात नहीं आई कि या उन्होंने अगर इंटरेस्ट रेट्स जो है वो हाई करने की प्रोबेबिलिटी नहीं लगेगी अगर मार्केट को, तो अपने लोग वापस से लाइफ टाइम हाई की तरफ जाने को शुरू करेंगे, तो वो चीज़ है। नंबर सेकंड क्या केस हो सकता है कि आपका फेड की मीटिंग खराब है और बजट में भी कुछ खराब दे दें तो मार्केट नीचे की तरफ गिरने के चांसेस हैं। तीसरा केस क्या होगा, उल्टा वाला, कि फेड की मीटिंग अच्छी या बुरी अच्छी आए और आपका बजट खराब आए, या बजट अच्छा है और फेड की मीटिंग खराब है, तब थोड़ा सा मार्केट में वॉलेटिलिटी बढ़ जाएगी उस केस में, नहीं तो फिर अपना मार्केट एक ट्रेंड डिसाइड कर लेगा कल और परसों में बहुत ही जल्दी, ठीक है। तो मेक और ब्रेक लेवल्स मार्केट के लिए हम लोग मार्क कैसे करें, हमें कैसे पता चलेगा कि फेड अच्छा मार्केट ने लिया है, फेड का मार्केट ने खराब लिया है। छियालीस दो सौ, कल आपको याद होगा छियालीस दो सौ आपकी, अ, रेजिस्टेंस थी, तो छियालीस दो सौ से अगर आप रिवर्सल को प्लान करते तो वहाँ से एक बार अपने को दो सौ ढाई सौ पॉइंट नीचे का मार्केट गिरा भी था। यहाँ से अगर आप देखोगे छियालीस वन एट्टी फाइव से लेके आपका, अ, तकरीबन ढाई सौ पॉइंट के आसपास मार्केट गिरा था, ठीक है। तो फोर्टी सिक्स टू हंड्रेड ही इसके ऊपर की क्लोजिंग ही पता चल जाएगा कि हाँ बैंक Nifty में आपका प्रॉब्लम नहीं है, मतलब अब आपका वापस से एक अप ट्रेंड रिज्यूम हो जाएगा। और यहाँ पे ये डब्लू पैटर्न ना बनाने की जगह आप देखना वी शेप की तरफ ही वापस से मार्केट चलना चालू हो जाएगा। कहाँ तक का है, seven forty seven thousand fifty तक का लेवल, यानी सात सौ आठ सौ पॉइंट की तेजी बची हुई है। उसके बाद अगर यहाँ होल्ड करता है, उसके बाद वापस से जाना कंटिन्यूशन में जाएगा, तो अपन लोग उसी को प्लान करेंगे। फोर्टी सिक्स थाउजेंड टू हंड्रेड के ऊपर की क्लोजिंग को अपन लोग ध्यान में रखेंगे। वेयर आप अगर ध्यान से देखोगे तो ये अभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो गई है। एग्रेसिव सेलिंग इसी के नीचे, अगर मार्केट यहाँ क्लोज हो जाती है ना, हम लोगों को एक Nifty में थर्टी पॉइंट्स का हाफ क्वांटिटी में, फ्यूचर के थर्टी पॉइंट्स का हाफ क्वांटिटी में ऐसे हुआ था मॉर्निंग में, हमने शॉर्ट किया था, ठीक है, बीच में प्रॉफिट भी दे रहा था। लेकिन क्या था, इसके नीचे आपको एग्रेसिव सेलिंग थी, मैंने आपको बताया भी था ये चीज़ कि आपको स्टॉप लॉस चला जाएगा तो कोई बात नहीं, लेकिन ये वाला ट्रेड अच्छा मिलेगा। तो जितने भी बायर्स बैठे हैं उन सब के स्टॉप लॉस फोर्टी फाइव थाउजेंड आपके यहाँ पे लगे होंगे।
forty five thousand fifty और टू हंड्रेड के बीच में। यानी जब भी मार्केट अगर आपको डाउन साइड की तरफ ट्रेंड करना है, जो हमारा वो वाला केस था ना कि बजट भी खराब हो जाए और आपका ये भी खराब हो जाए, फेड का भी खराब हो जाए, तो इसके नीचे फिर आपको एग्रेसिव सेलिंग देखने को मिलेगी, दो हज़ार हज़ार पॉइंट्स तक का भी मैं सरप्राइज नहीं होने वाला। ये हम लोगों ने क्या आइडिया लगा लिया ब्रॉडर पिक्चर का, कौन सा दो लेवल forty five thousand two hundred और forty six thousand two hundred mark है अपने पास इंपॉर्टेंट लेवल, ठीक है। अब आते हैं कल के लिए, कल क्या करना है। बजट की पूरी स्ट्रेटेजी bank Nifty की मैंने आपको बता रखी, मॉर्निंग उसमें क्या करना है, सेकंड हाफ में ऑप्शन बायर सेलर को क्या करना है। मैं पर्सनली ट्रेडिंग नहीं करता बजट वाले दिन, because जो मुझे नहीं पता है मैं उस पर बैट नहीं करता, मतलब जिसमें मेरा प्राइस एक्शन बिगड़ जाए मुझे पता होता है। मुझे मेरा पर्सनली ये मानना है कि गलत तरीके से प्रॉफिट आना is always more than ख़राब होता है सही तरीके के स्टॉप लॉस को देने से ज़्यादा, ठीक है, क्योंकि वो गलत तरीके से प्रॉफिट की आदत पड़ गई ना एक बार तो दिक्कत है। अभी फिलहाल के लिए आप देखोगे तो यहाँ पे एक आपको मार्केट ने स्विंग बनाया हुआ है, मार्केट ऊपर गया नीचे आया, ऊपर गया नीचे आया, यानी कौन सा लेवल आ रहा है आपका forty eight thousand eight fifty। तो अगर अपने को नीचे का एक बार प्लान करना होगा तो इसके नीचे ही अपने को मिलेगा टुवर्ड्स कहाँ तक, ये आपकी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है forty five thousand six fifty आपकी, याद है फाइव फिफ्टी हमारे रेजिस्टेंस है, फाइव फिफ्टी के ऊपर अपने को बाय ट्रेड इनिशिएट करना था, तो अभी फाइव फिफ्टी सिक्स फिफ्टी आपका इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया। तो मतलब क्या है, ट्रेड को कैरी नहीं करना, किधर की साइड भी कैरी नहीं करेंगे कल, because market में बहुत वॉलेटिलिटी होगी, प्रॉफिट को बांधते हुए चलना है, ठीक है। ऊपर आपका कौन सा लेवल आ रहा है, यही वाला लेवल जहां से ये आपका ये देखो बढ़ने लगी forty six thousand seventy seven को क्रॉस करेगी, टू हंड्रेड सेवनटीन तक का अपने पास स्कोप बचा है, एट फिफ्टी टूटेगा तो अपने पास सिक्स फिफ्टी बना है। बस एक बार प्रॉफिट हो जाए, एक बार लॉस हो जाए, उसके बाद आपको अगर प्लान लॉस में ही है तभी ट्रेड करना, वरना ट्रेड को अवॉइड करना कल के दिन। स्ट्रेटेजी पूरी डिस्कस कर दी है, वो आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। Nifty पे आते हैं, ठीक है। Nifty में हाँ ये देखो, जैसे ये स्विंग टूटा था ना, हम लोगों ने शॉर्ट ट्रेड लिया था हाफ क्वांटिटी में। हाफ क्वांटिटी में क्यों लिया था, because bank Nifty का सेम प्लान था कि अगर फॉल्स ब्रेकडाउन हुआ वो चलेगा तो फिर तेजी चलेगा। नीचे आया और इसने यही इसी सपोर्ट एरिया में जहाँ पे ये अपना पहले रेजिस्टेंस हुआ करता उसी जगह से मार्केट ने ये सपोर्ट लिया, और यहाँ पे जब इसने रेजिस्टेंस तोड़ा तो सिक्स एट्टी आपको याद है सिक्स सेवेंटी सिक्स एट्टी कल डिस्कस किया था, उसके वही लेवल उसने तोड़ दिया। तो यहाँ पे कोई नेगेटिव एक्शन तो मिला नहीं जो मैं यहाँ पे शॉर्ट करता, करना तो चाहिए था बट कोई एक्शन ही नहीं मिला, मार्केट ऊपर गया और यहीं पे सपोर्ट लिया, यानी कि six six seventy six sixty five का लेवल जब टूटेगा तो एक बार अपने को मिल जाएगा एक शॉर्ट का ट्रेड कहाँ तक के लिए, twenty five thousand five eighty के आसपास तक के लिए। यहाँ तक इतना ज़्यादा स्ट्रेच हो जाएगी, मैंने अंदाज़ा नहीं लगाया था ना ही bank Nifty मेरे हिसाब से एट हंड्रेड नाइन हंड्रेड तक, मतलब फोर्टी थाउजेंड नाइन हंड्रेड तक bank Nifty का जाने का था, फोर्टी सिक्स थाउजेंड क्रॉस कर देगी, वो थोड़ा सा मेरे को सरप्राइजिंग मूवमेंट था, ठीक है। ऊपर अभी मेजर रेजिस्टेंस कौन सी खड़ी है Nifty के लिए, twenty one thousand eight hundred obviously अगर आप देखोगे तो ये जैसे स्विंग आते हैं ना, यहीं पे आपका ये है, ठीक।
एक बार वनडे का इसका ब्रॉडर पिक्चर देख लें, जैसे बैंक Nifty का लेवल्स नोट किया था इसका भी एक बार कर लेते हैं, और उसके बाद ऑप्शन चेन पे चलेंगे। ऑप्शन चेन पे चल के देखेंगे मार्केट में आपका क्या सीन है, ठीक है। यहाँ देखोगे तो अभी भी आपका एक रेंज में ही है मार्केट। ब्रॉडर रेंज कौन सी आ रही है जो कल भी हम लोगों ने डिस्कस की थी, मैं मार्क ऐसे लगा देता हूँ forty twenty one thousand four fifty five और आपका ऊपर की twenty one thousand eight hundred, ठीक है। ये एक आपकी ब्रॉडर रेंज है। मार्केट में मूवमेंट है, ऐसा नहीं मूवमेंट नहीं है, लेकिन क्या है कंसोलिडेशन में। ये वाली आपकी फॉल्स ब्रेकडाउन की कैंडल हुई, पहचान क्या थी, फॉल्स ब्रेकडाउन की कैंडल है, अगले दिन फॉलोअप आता है, ठीक है। मतलब आपके आगे वाले टाइम में फॉलोअप नहीं आता तो इसका मतलब क्या है, वो फॉल्स ब्रेकडाउन नहीं है, जैसे कि ये वाले केसेस थे, राइट, कौन से, ये वाले केसेस थे, ठीक है। तो यही ट्वेंटी वन एट हंड्रेड और फोर फिफ्टी, ठीक है। इसी के नीचे ऊपर आपको ट्रेंड डिसाइड होगा बड़ा साइड का, मतलब किधर, जहाँ पे आपका दो से ढाई परसेंट इंडेक्स की तरफ एक दो दिन में मूव करता है। मतलब आप देखना जब इसको पार या क्रॉस करेगा कुछ करेगा तो मेरे स्विंग ट्रेड ओपन होंगे इंडेक्स में, because intraday में तो स्टॉप लॉस काटता है। हमेशा याद रखना जब भी आप दो सौ पॉइंट Nifty के प्लान कर रहे हो या फिर आपका बैंक Nifty के पाँच सौ छः सौ पॉइंट स्विंग में प्लान कर रहे हो, स्विंग मतलब बी टी एस टी भी हो सकता है, एक दो दिन का होल्डिंग पीरियड भी हो सकता है। तो उस केस में इंट्राडे में स्टॉप लॉस कटने के चांसेस होते हैं, इसलिए स्टॉप लॉस भी बड़े होते हैं। उस केस में पता है मैं क्या करता हूँ, जैसे मान लो आपका twenty one thousand eight hundred को क्रॉस किया, इसमें हाफ क्वांटिटी को बाय कर लिया, वापस अब छूट गया मैं ट्रेड तो कोई बात नहीं, हाफ क्वांटिटी में चलता रहेगा स्विंग के लिए। लेकिन अगर ये वापस से नीचे आएगा तो सेवन फिफ्टी उस पर एक्यूमुलेट करूंगा, उसके बाद फिर वापस से ऊपर चलेगा। तो उससे क्या होता है, हाफ ऑफ क्वांटिटी से अगर मेरा Nifty का स्टॉप लॉस अस्सी से सौ पॉइंट का बन रहा है स्विंग ट्रेड में, मान के चलो सौ पॉइंट का बन रहा है, तो मैं डायरेक्टली सौ का नहीं देता, पचास पॉइंट नीचे पे एवरेज करता हूँ उस केस में, ठीक है। तो मैं एवरेजिंग स्विंग ट्रेडिंग में करता हूँ, इंट्राडे ट्रेडिंग में एवरेजिंग नहीं करता, ये हमेशा याद रखना। तो ये अपने को मोटा मोटा Nifty की स्ट्रेटेजी बन गई। ये अपनी जो शीट है, इस शीट में भी अपना देखोगे तो आपको अच्छा, इसमें मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ दस फरवरी से आने वाली है, मतलब आपका ट्रेडिंग नेक्स्ट लेवल पे आ जाएगा। आप जिसके पास भी शीट नहीं है, ठीक है, लिंक होगा, लिंक में आप ट्रेडिंग अकाउंट खोलते हो, उससे ट्रेड करते हो तो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है, नहीं तो आपको नाइन नाइन्टी रुपीज़ का पर मंथ का चार्ज होता है, जिस व्हाट्सएवर आपको कंफर्टेबल लगता है वो आप कर सकते हो। लेकिन मैं एक बार ज़रूर कहता हूँ कि आप एक बार ट्राई ज़रूर करके, चाहे अकाउंट खोल के करो या कैसे भी करो, लेकिन एक बार ज़रूर देखो, because आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, आपको ट्रेड को होल्ड करना है या नहीं करना है। अब जैसे दोनों ही आपका ग्रीन था, कारण आपका ये Nifty आपको उतना नहीं था, बैंक Nifty आपका सुबह से ही बॉटम बना हुआ था, ठीक है। तो मैं सेल के बारे में क्यों सोचूंगा, है ना, किसी पर्टिकुलर लेवल पे आएगी तभी सेल के बारे में सोचूंगा, नहीं तो नहीं सोचूंगा, है ना। तो ये WhatsApp नंबर आपको मिल जाएगा, नहीं तो आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना, ठीक है। अभी चलते हैं हम लोग ऑप्शन चेन पे, और ऑप्शन चेन पे चल के देखते हैं कि कल मार्केट किधर की तरफ ओपन होती है। हमेशा याद रखना, ऑप्शन चेन से हमें आइडिया लगता है कि कल खुलेगी कहाँ पे मार्केट, या कल का पहला कहाँ हुआ। जैसे कल हम लोगों ने देखा था नीचे का था, आज नीचे गया था मार्केट, ऐसा नहीं था नीचे नहीं था, खुला भी नीचे था, नीचे गया था, लेकिन फिर बाद में ऊपर आया। और ये बात भी हम लोगों ने डिस्कस की है कि आप इस डेटा को तवज्जो देते हो या फिर प्रीवियस डे गए, तो इस डेटा के इंटरडे के डेटा के हम लोग ज़्यादा तवज्जो देते हैं प्रीवियस डे से, उस प्रीवियस डेटा से। बस प्रीवियस डेटा में क्या होता है, आपका आइडिया लग जाता है कि मार्केट खुलने को किधर की साइड है।
अब अगर आप देखोगे तो पोजीशन साइज यहाँ आपकी हल्की हुई है, लेकिन कॉल राइटर्स कम है और पुट राइटर्स ज़्यादा है। इसका मतलब मार्केट किधर की तरफ है, ओपन होने के चांसेस है कि ऊपर की तरफ मार्केट जाए। अब हो सकता है ऊपर खुल के फिर नीचे आ जाए, लेकिन कहाँ की तरफ खुलने के चांसेस हैं उसमें आपको देख रहे हैं 21,900 पे ही सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग आपकी हुई है। bank nifty का देखते हैं, ठीक है, मतलब 21,900 से पहले आपको कहीं भी कॉल राइटिंग नहीं दिख रही थी Nifty में, राइट। bank nifty का एक बार ट्राई करते हैं कहाँ पे क्या चल रहा है सीन। bank nifty में अगर आप देखोगे तो क्या दिख रहा है आपको, सेवन लाख पुट्स आपकी ऐड हुई 46,000 पे और कॉल्स उतनी खास नहीं हुई, यानी डेटा आपका बुलिशनेस पे आपको दिखा रहा है, ठीक है। तो याद रखना कल कोई भी लेवल उतना लेवल बेस्ड ट्रेडिंग नहीं कर पाएंगे। जो भी आपको मुनाफा आ रहा हो उसको भी बांध देना, लॉस आ रहा हो तो बहुत बड़ा लॉस की तरफ मत जाना, क्योंकि मार्केट में मूवमेंट्स वाइल्डली हो सकते हैं। बट मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि मार्केट ना क्लोज टू क्लोज बेसिस पे बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं आएगा। मतलब आप देखोगे क्लोज टू क्लोज बेसिस पे बहुत कि मार्केट चार परसेंट तीन परसेंट ऊपर नीचे हो, आई डाउट इन दैट। वही नॉर्मल बजट नहीं है, इंटरिम बजट है ना। तो आई होप को समझ में आया होगा। अभी के लिए इतना ही, see you next session, till then bye bye.